बोल लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। श्री लक्ष्मी नारायण मंदिर अलोपी बाग तीर्थराज प्रयाग के शिविर से मैं घनश्यामाचार्य आप सबको मंगल मंगल कामना करते हुए यह कहना चाहता हूँ कि श्री तीर्थराज प्रयाग सारे तीर्थों का राजा है। सारे तीर्थों का राजा तीर्थराज प्रयाग है। इनकी 7 रानियां हैं, अयोध्या, मथुरा, माया, काशी, कांची, अवंतिका, पुरी द्वारावती सब चैव सप्तैते मोक्षदायिका। ये सातों इनकी रानियां हैं। तीर्थराज प्रयाग में जब मकर राशि में सूर्य आते हैं, माघ मकर गत रवि जब होई, तीर्थपति आप सब कोई, देव दनुज किन्नर नरसेणी, सादर मज्जहि सकल त्रिवेणी। इससे जब मकर राशि में सूर्य आते हैं, तीर्थराज प्रयाग में भारी मेला लगता है। ये magh mahatmya में कहा गया है, स्वयं यहाँ ऋषि मुनि कहते हैं कि जिस समय यहाँ तीर्थराज प्रयाग 12 माधवों से सेवित है, 12 माधव इसकी सुरक्षा में लगे हुए हैं। और यहाँ का रहने वाला प्राणी कितना भी नास्तिक क्यों ना हो, निश्चित रूप से मुक्ति को प्राप्त कर जाता है। इसलिए magh maas में जब मकर राशि में सूर्य आते हैं तो हर तीर्थ से बड़े बड़े संत महात्मा सब आकर के स्नान करते हैं। उसी के साथ सब तीर्थयात्री भी आते हैं। साथ में मौनी अमावस्या जो आती, हम लोग मौन होकर के प्रातः काल सूर्योदय के पहले स्नान करते हैं, उसका बहुत बड़ा महत्व है। क्योंकि ब्रह्मा जी स्वयं ऋषि मुनियों से कहते हैं, ऋषियों, मैं यहाँ अश्वमेध यज्ञ कर रहा हूँ। जब जब मकर राशि में सूर्य आएंगे, एक महीना यहाँ विश्व का ये प्रथम मेला लगेगा। यहाँ बड़े बड़े ऋषि मुनि संत महात्मा आकर के स्नान करेंगे। यहाँ हर तीर्थों में तीर्थ से सेवित है, जैसे अक्षयवट भगवान विराजे हुए हैं, नागवासुकी भगवान विराजे हुए हैं, और स्वयं त्रिवेणी की धारा गंगा, यमुना, सरस्वती तीनों नदियों का दर्शन यहाँ प्राप्त होता है। ऐसे अवसर पर माघ मेला में अधिक संख्या में लोग मौनी अमावस्या के दिन स्नान करते हैं। अब माघ का इतना बड़ा महत्व है कि देव धनुज किन्नर नरसेणी, सादर मज्जहि सकल त्रिवेणी। यहाँ आज से नहीं, राजा हर्षवर्धन एक महीना यहाँ शिविर लगा करके वस्त्रों का दान करते थे, भंडारा करते थे, गरीब संत ब्राह्मणों को खूब खिलाते पिलाते थे, गरीबों की भी सेवा करते थे, किसी भी समाज का गरीब हो सबकी सेवा करते थे। ऐसे बहुत काल से ये तीर्थराज प्रयाग का मेला चला आ रहा है, तो सदियों पुरातन है। ये आज से नहीं, ये त्रेता, सतयुग, त्रेता, द्वापर से भी ब्रह्मा आदि देवता भी इसमें अश्वमेध यज्ञ करके और यहाँ निश्चित रूप से अनुष्ठान किए थे। आज एक महीना तक सारे 10-20 किलोमीटर के एरिया में हर जगह जहाँ खंड कीर्तन हो रहा है, हवन भंडारा हो रहा है और जप तप हो रहा है, आहुतियाँ दी जा रही हैं, कथा प्रवचन हो रहा है, 18 पुराण हो रहे हैं, वेदों का पाठ हो रहा है। जहाँ कोई एक घंटा कर दे तो कहते हैं जगह पवित्र हो गई। जहाँ एक महीना अखंड यहाँ जप तप व्रत पूजा पाठ चलता है, इस क्षेत्र की महिमा को कहना ही क्या है। इसीलिए कहा जाता देव धनुज किन्नर नरसेणी सादर मज्जहि सकल त्रिवेणी, यही प्रकार भरी माघ नहाई। एक महीना तक लोग स्नान करते हैं। तो हम समस्त देशवासियों को ये आशीर्वाद मंगल कामना करते हैं। निश्चित रूप से मौनी अमावस्या, बसंत पंचमी, अचला सप्तमी, माघी पूर्णिमा में आके स्नान करें, अपने दिव्य पुण्य का अर्जन करें। और निश्चित रूप से विश्व का प्रथम तीर्थ है और विश्व का सबसे बड़ा मेला है। निश्चित रूप से हमें लाभ प्राप्त होगा। यहाँ तो गंगा जल लव कणिका पीत्वा, आज जगत गुरु शंकराचार्य ने कहा था कि अगर कोई एक कण भी गंगा जल का, एक बालू का कण भी मुख में पड़ जाए तो महाराज पवित्र हो जाता है। तो ऐसे गंगा के दर्शन मात्र से मुक्ति होती। दरस परस्तव मज्जन पाना, माने दर्शन करो, स्पर्श कर लो, पान कर लो, स्नान कर लो, कुछ भी क्रिया करो, तीनों क्रियाओं में यहाँ लाभ प्राप्त होता है। इसलिए माघ का बहुत बड़ा महत्व, माघ मेला का, गंगा स्नान का हर समय महत्व है। लेकिन मकर राशि के जब सूर्य आते हैं तो अनेक पुराणों में वर्णन है कि महाराज जब कोई स्नान करता है तो सारे पुण्य का उसे लाभ प्राप्त होता है। इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ हम देशवासियों के लिए मंगल कामना करते हुए और पुनः स्मरण करते हैं कि आप सब गंगा क्षेत्र में आइए, स्नान करिए और निश्चित रूप से यहाँ भंडारा प्रसाद पा करके अपने पुण्य का अर्जन करें। जय श्रीमन नारायण, तीर्थराज प्रयाग की जय हो।
आप हमारे santvani channel को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले।